शिशु यानी बच्चे को भी उतनी ही गर्मी लगती है जितना कि हमें गर्मी लगती है। हमें गर्मी लगती है तो हम बोल सकते हैं कि अरे बहुत गर्मी हो गई है, बहुत गर्मी लग रही है, पर छोटे बच्चे के पास रोने के अलावा जो है कोई और ऑप्शन नहीं होता है, क्योंकि छोटे बच्चे बोल नहीं सकते। हमें गर्मी लगती है तो हम कूलर या पंखा के पास बैठ करके या एसी को ऑन करके जो है अपनी गर्मी को ख़त्म कर लेते हैं कि हमें पता चल जाता है अच्छा ठीक है ये टेम्परेचर ठीक है, हम वहाँ पर टाइम स्पेंड कर लेते हैं। ठीक उसी तरह से बच्चों के लिए भी होता है। इनफैक्ट बच्चे जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं, उनकी स्किन जो है हमारी अपेक्षा जो है काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है। हमसे जो है काफ़ी ज़्यादा उन्हें ठंडी भी लगती है, हमसे जो है काफ़ी ज़्यादा उन्हें जो है गर्मी भी महसूस होता है। छोटे बच्चों के लिए जो है 23 से 25 डिग्री जो टेम्परेचर होता है वो अनुकूल होता है, वो उनके लिए परफेक्ट होता है। इससे कम या इससे ज़्यादा बच्चों को जो है वो परेशान करने लगता है। navjat shishu यानी कि छः महीने से जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी पसीने की ग्रंथियां जो है वो इतने अच्छे से अभी विकसित नहीं हुई होती हैं, जो कि जिस वजह से कि छोटे बच्चे को जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी लगती है। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम अपने navjat shishu का गर्मियों में जो है ख़ास ध्यान रखें। नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं अपने इस वीडियो में ऐसे ज़रूरी टिप्स हैं जो आपके साथ मैं शेयर करूंगी, जिसे अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके बच्चे की जो ये गर्मी का मौसम है वो बहुत ही स्मूथली निकल जाएगा। तो चलिए अब इस वीडियो में डिटेल में हम बात करते हैं। फर्स्ट टिप है बच्चे को पानी। अगर आपका बच्चा अभी नवजात है यानी कि छः महीने से छोटा है तो उन्हें बाहर से पानी देने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। बस माँ को बहुत सारा पानी पीना चाहिए ताकि माँ जो है बहुत अच्छी क्वांटिटी में बहुत ही अच्छा क्वालिटी का दूध प्रोड्यूस कर पाए और थोड़े-थोड़े समय पर आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाइए। आपके दूध में 95% जो है वो पानी ही होता है, तो बच्चे को पानी बाहर से देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। बस आप अपना दूध पिलाइए थोड़े-थोड़े समय पर, तो पानी की जो कमी है वो दूर हो जाएगी। अगर आपका बच्चा जो है छः महीने से थोड़ा बड़ा है तो आप डॉक्टर से सलाह लेकर के अपने बच्चे को बाहर से पानी, थोड़ा सा जूस ये सब दे सकती हैं, पर एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट टिप है बच्चे को नहलाना। अगर आपका बच्चा जो है अभी नवजात है और उसकी गर्भनाल नहीं निकली हुई है तो आप अपने बच्चे को बिल्कुल भी मत नहलाइएगा। सिर्फ और सिर्फ अपने डॉक्टर के सलाह के हिसाब से अपने बच्चे को स्पंज बाथ ही करवाइएगा। अगर आपके बच्चे का गर्भनाल जो है वो निकल चुका है तो आप अपने बच्चे को जो है नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा, जो गर्म पानी और ठंडा पानी मिक्स करके पानी रेडी करते हैं ना, वैसा वाला पानी रेडी कर लीजिए अपने बच्चे को और अपने बच्चे को नहलाइए।
पानी का टेम्परेचर ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि ज़्यादा गर्म तो नहीं है ना। इसके लिए आप अपने बच्चे को जिस पानी से नहलाने वाली हैं उस पानी को अपने हाथ पर ज़रा सा यहाँ पर लेकर के चेक कर लीजिएगा कि आप उस पानी को बर्दाश्त कर पा रही हैं ना, नॉर्मल है ना, मतलब बच्चे की स्किन उसको जो है वो झेल लेगी ना। अगर इस तरह का पानी है तो आप अपने बच्चे को उस पानी से नहलाइए। अगर आप अपने बच्चे को नहलाती हैं ना हर दिन, अगर आपके बच्चे का गर्भनाल निकल चुका है गर्मियों के मौसम में तो, तो बच्चे को इससे काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है और बच्चे इससे काफ़ी अच्छी नींद भी लेते हैं। तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट टिप और ध्यान देने वाली बात होती है गर्मियों में कि आप अपने बच्चे को सही तरह के कपड़े पहनाएं। किस तरह के कपड़े? जो कॉटन के ढीले ढूले या फिर जो सॉफ्ट कपड़े होते हैं ना, वह इस तरह के कपड़े पहनाएं जो बच्चे को ईजिली पहना सकते हैं और जो बच्चे को ईजिली खोल भी सकते हैं, इस तरह के कपड़े पहनाइए। आप चाहो तो बच्चे को थोड़े ढके वाले कपड़े भी पहना सकते हो ताकि मच्छर वगैरह ना काटे, पर ढीले ढूले कपड़े होना चाहिए। टाइट सिंथेटिक के जो कपड़े होते हैं उस तरह के कपड़े को बिल्कुल अवॉइड कर दीजिए। गर्मियों में इस तरह के कपड़े बच्चे को बिल्कुल नहीं पहनाना पहनाना चाहिए। तो आप अपने बच्चे को ढीले ढाले जो सॉफ्ट कपड़े होते हैं वो पहनाइएगा। और एक और चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप अपने बच्चे को हमेशा जो है डायपर या नैपी में मत रखिए, थोड़ा उनको खुला भी रहने दीजिए, थोड़ा उनको एयर में भी रहने दीजिए। तो इससे बच्चे की स्किन जो है वो काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी इम्प्रूव होती है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा, तो इससे भी बच्चे को जो है आप रैशेस से या फिर घमौरियों से बचा पाएंगी। नेक्स्ट टिप होता है और ज़रूरी टिप होता है कि आप अपने बच्चे का कमरे का टेम्परेचर क्या रखें, यानी किस तरह का कमरा रखें कि बच्चे के लिए वो जो है हेल्दी हो, अच्छा हो, बच्चा कंफर्टेबल हो। आप चाहो तो अपने घर में जो है एसी या कूलर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं अपने बच्चे को कंफर्टेबल करने के लिए। बस ध्यान ये रखना होता है कि एसी या कूलर की जो हवा है वो डायरेक्ट बच्चे पर ना आए, क्योंकि वो बच्चे के लिए जो है थोड़ा सा ख़तरनाक हो सकता है। बच्चे के लिए जो एक टेम्परेचर होता है, एक गाइडलाइन होता है, वो है कि 23 डिग्री से लेकर के 25 डिग्री तक आप बच्चे को जो है वो रख सकती हैं। अगर 23 डिग्री में बच्चे को ठंड लग रही है तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि बच्चे को आप फुल आस्तीन के कपड़े पहनाएं। वैसे तो बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आप ये इस तरह के टेम्परेचर में आप अपने बच्चे को रख सकती हैं। साथ ही अगर आप कूलर या एसी का इस्तेमाल नहीं करना चाहती हैं तो आप अपने घर की खिड़कियों को खुला रखिए। अगर बाहर ठंडी हवा चल रही है तो आप जाली का इस्तेमाल ज़रूर कर लीजिएगा ताकि बाहर से कोई मच्छर ना आ जाए, नहीं तो बच्चे को जो है मच्छर के वजह से कोई और परेशानी हो सकती है। तो आप इस तरह का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और दिन में भी आप अपने घर की जो खिड़कियां होती हैं वो बंद रखिएगा, पर्दे लगा करके रखिएगा, क्योंकि अगर आप इस तरह से दिन में मेंटेन नहीं करती हैं ना तो बाहर से जो धूप है वो घर में आने से जो है घर का टेम्परेचर जो है वो बढ़ सकता है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी।
नेक्स्ट टिप जो कि आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए, जब भी आप अपने बच्चे को बाहर लेकर के जाती हैं, आप बच्चे को फोर व्हीलर में भी बाहर लेकर के जा रही हैं, जैसे कार में लेकर के जा रही हैं, तो कार भी आप ऐसी जगह पर पार्क कीजिएगा जहाँ पर कि छाँव हो, बच्चे को डायरेक्ट धूप ना लगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आप। साथ ही जब आप बच्चे को आप घर पर लेकर के आती हैं ना, तो थोड़े देर पहले जो है आप कार की एसी बंद कर दीजिएगा, ताकि बच्चे को एकदम से जो है टेम्परेचर फ्लैक्चुएट ना करे, मतलब एकदम से ठंडी से एकदम से गर्म में ना आए, क्योंकि आप जो है बच्चे को कार से लेकर के घर तक आने में जो आंगन पड़ेगा या जो लिफ्ट पड़ेगा, जो थोड़ा सा दूरी पड़ेगा, उसमें भी जो है टेम्परेचर फ्लैक्चुएट करेगा, जिससे कि बच्चे को जो है परेशानी हो सकती है, सर्दी लग सकती है, क्योंकि अचानक से अगर सर्दी गर्मी होती है ना तो इससे बच्चे को परेशानी होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। आप बच्चे को कार से उतरने से पहले थोड़ी देर पहले जो है एसी बंद कर दीजिएगा, उसके बाद आप कार से उतरिए और अपने घर में लेकर के आइए। फिर अपने घर में लाने के बाद अपने बच्चे को बेड पर उनके साथ थोड़ा लेटिए, फिर बच्चे के लिए जो है रूम टेम्परेचर सेट कीजिए, ताकि धीरे-धीरे टेम्परेचर के साथ बच्चा जो है एडजस्ट कर ले। आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। आई होप आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और इसी तरह के वीडियोस को इस चैनल पर देखने के लिए, being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा।